शारुख खान और सल्मान खान ने लगतार बॉलिफुट को हिट फिल्म में दी हैं पर बीते कुछ साल दोनों के लिए अच्छे नहीं रहे दोनों ले लगतार फ्लॉफ फिल्म में दी इस बरस की शुरबात में शारुख खान की पठान के जरीए ये सिलसिला तूट गया फिल्म एक तगड़ी हिट साबित हुई कमाई के मामले में ये बाहुबली टू के हिंदी वर्शन को अगले तीन से चार दिनों में पीछे छोड़ सकती है वही पठान की सभलता का कुछ क्रेडिट लोग सल्मान खान की धमाकेदार एंट्री और दमदार कैमियो को भी दे रहे हैं ऐसा कहा जाता है कि दोनों सितारे जब किसी फिल्म का हिस्सा बनते हैं तो वो कमाल की होती है इस वक्त सल्मान खान की फिल्म टाइगर 3 को लेकर काफी चाचा है और लोग इंतशार कर रहे हैं कि फिल्म बड़े पर पर कब रिलीस होगी हाला कि आपको याद दिला दे कि सल्मान खान की फिल्म टाइगर 3 में भी शारू खान नसराने वाले हैं इस फिल्म में शारू खान का भी कैम्यो होने वाला है इस बीच शारू खान का कैम्यो कैसा होगा किस तरह से होगा क्या कुछ इस सीन के दौरान होने वाला है समरी अपडेट सामने आ चुकी है दरसल ख निकालते हुए गुंडो की बैंड बचा देते हैं अब इसी अंदास में शारु खान की भी एंट्री होने वाली है दरसल ऐसा कहा जा रहा है कि सल्वान खान एक खतरनाक मिशन में होंके और इस बीच वो जेल में फच जाएंगे इसके बाद शारु खान उनको वहां से निकाल इपरिल के महिने में करेंगे अभी वो जवान की शूटिंग में काफी पिसी है जवान 2 जून को रिलीस होने वाली है वहीं टाइगर 3 भी इसी साल दिवाली पर यानि की 10 नवंबर को रिलीस होगी यह वायरेफ स्पा यूनिवर्स का हिस्सा है यह यूनिवर्स शारु खान झाल